आईपीएल सीजन तेरह का पहला मुकाबला सीएसके और मुंबई के बीच खेला गया, जहां पर सीएसके की टीम ने मुंबई को पांच विकेट से करारी शिकस्त दी है। बता दें आपको कि धोनी की टीम रोहित की सेना पर भारी पड़ी और एक बार फिर धमाकेदार जीत यहां पर हासिल की है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने। विश्व की सबसे बड़ी cricket league Indian Premier League season तेरह का आगाज आज हो चुका है। आपको बता दें कि पहले मुकाबले में आर्क राइवल्स मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स सामने सामने हैं। बता दें आपको कि चेन्नई की टीम के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी का फैसला किया। ऐसा लगा कि पहला मुकाबला हाई स्कोरिंग होगा, लेकिन चेन्नई की गेंदबाजी के आगे मुंबई इंडियंस की टीम पानी भरती नजर आई है। जी हां, आपको बता दें कि बीस ओवर्स में एक सौ बासठ रन मुंबई इंडियंस की टीम ने बनाए हैं। बता दें आपको कि यहां पर rohit sharma ने खुद भी कहा था टॉस के दौरान कि वो उनकी टीम भी गेंदबाजी ही करना चाहती थी। अमूमन अबू धाबी की विकेट पर हम ज्यादातर गेंदबाजी करते हुए ही देखते हैं। बड़ी बात यह है कि यहां पर महज एक सौ बासठ रन इसलिए कम दिख रहे हैं क्योंकि पहले ओवर में ही बारह रन यहां पर मुंबई इंडियंस को मिल चुके थे। मुंबई इंडियंस की टीम जबरदस्त परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर रही थी, लेकिन अचानक जो दो झटके उन्हें लगे, पहला तो पीयूष चावला ने rohit sharma के रूप में दिया मुंबई इंडियंस को, जिन्होंने दस गेंदों में महज बारह रन बनाए, दो चौके जड़े। वहीं Quinton de Kock ने बीस गेंदों में तैंतीस रनों की धुआंधार पारी के लिए अच्छा लग रहे थे, लेकिन यहां पर कवर्स के चक्कर में, मारने के चक्कर में वो आउट हुए। शेन वॉटसन उन्होंने उनका शानदार कैच पकड़ा, लेकिन इसके बाद एक अच्छी साझेदारी हुई सौरभ तिवारी और सूर्यकुमार यादव के बीच, लेकिन यहां पर Faf du Plessis इन पर ज्यादा भारी पड़े। Faf du Plessis ने शानदार कैच पकड़ा। यहां पर सौरभ तिवारी का सूर्यकुमार यादव का कैच सैम करन ने पकड़ा। दीपक चाहर विकेट ले गए उनकी, सोलह गेंदों में उन्होंने सत्रह रन बनाए, दो चौके जड़े। वहीं सौरभ तिवारी की बात करें तो इकतीस गेंदों में उन्होंने बयालीस रन बनाए। अगर हार्दिक पांड्या की बात करें तो दस गेंदों में उन्होंने चौदह रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली, दो छक्के तो उन्होंने ऐसे जड़े थे, ऐसा लगा कि आज हार्दिक पांड्या कुछ कमाल कर देंगे, लेकिन कुछ खास कमाल वो भी नहीं कर पाए। कायरन पोलार्ड चौदह गेंदों में अठारह रन बनाकर वो भी आउट हुए, लुंगी एंगीडी का शिकार हुए और महेंद्र सिंह धोनी ने शानदार कैच पकड़ा उनका। कृणाल पांड्या जिनसे उम्मीद थी, लेकिन एंगीडी की गेंद का वो भी शिकार हुए। Back of the line delivery थी, मारना चाह रहे थे यहां पर स्क्वायर कट, लेकिन आउट हुए वो भी। जेम्स पैटिंसन आठ गेंदों में ग्यारह रन बनाकर आउट हुए। उसके बाद राहुल चार बल्लेबाजी के लिए आए, कुछ खास कमाल नहीं कर पाए, चार गेंदों में महज दो रन। जसप्रीत बुमराह तीन गेंदों में पांच रन और ट्रेंट बोल्ट पहली गेंद पर दीपक चाहर का शिकार हुए। चेन्नई सुपर किंग्स की बात की जाए तो दीपक चाहर पहले स्पेल में हुए। वहीं लुंगी एंगिडी चार ओवर अड़तीस रन उन्होंने जरूर खर्चे आ, करीब साढ़े नौ की इकोनॉमी से, लेकिन तीन विकेट जरूर झटके उन्होंने। पीयूष चावला की बात की जाए तो चार ओवर में इक्कीस रन देकर उन्होंने एक विकेट झटका, इकोनॉमिकल बॉलर साबित हुए, लेकिन एक बड़ी विकेट rohit sharma के रूप में उन्होंने हासिल करके दी। वहीं रविंद्र जडेजा सबसे महंगे गेंदबाज साबित हुए, आज चार ओवर में बयालीस रन उन्होंने दिए, लेकिन दो विकेट भी झटके। सौरभ तिवारी, हार्दिक पांड्या जो सबसे डेंजरस लग रहे थे मुंबई इंडियंस की तरफ से, उनको यहां पर पवेलियन की तरफ चलता किया। मुंबई को जीतने के लिए एक सौ तिरसठ रन चाहिए। हालांकि आपको बता दें कि अबू धाबी के मैदान पर हाईएस्ट चेजिंग टोटल एक सौ तिरसठ रन रहा है, लेकिन यहां पर पहला मैच है आईपीएल का, हमने एक्सपेक्ट किया था कि हाई स्कोरिंग ग्राउंड होगा, हाई स्कोरिंग पिच होगी, फ्रेश टर्फ होगी, लेकिन एक सौ बासठ पर यहां पैक करना दोनों ही टीमों को खल रहा होगा, क्योंकि चेन्नई अगर चाहती तो इससे कम में भी रोक सकती थी, वहीं मुंबई चाहती तो एक बैट्समैन बढ़ाकर बेहतरीन खेल दिखा सकती थी। यहां पर एक सौ तिरसठ रनों का टारगेट मुंबई इंडियंस ने चेन्नई सुपर किंग्स को दिया। अब देखना है कि माही की टीम इस टारगेट को चेस कर पाती है या नहीं। ANP news room की रिपोर्ट।